गुड मॉन्नेंग विद्याती मित्रो दोरन शव माउं भर्षा बेन पूरो ही आजे दोरन शव माँ आपड़े जरा मुस्कूराई ए पाठ नू अभ्यास बनवारो जरा मुस्कूराई एतले थोडू हसो एमा आपने नाना मोटा जोख आपेला आता बराबजे तो अवे अभ्यास बनवानों छेशू छेजू के जे अभ्यास आपेलो छे ए अभ्यास आपड़े बनवानों छे अभ्यास नी अंदर आपड़े प्रश्ण नंबर एक प्रश्ण नंबर एक आपेलो छे सामाईको अखबारो में से सुट कुले पढ़िये और कक्षा कक्ष में सुनाईये ए प्रश्ण आपड़े लखवानों नथी बराबल छे प्रश्ण नंबर पेलो आपड़े लखवानों नथी प्रश्ण नम्बर बी जोद्यान रगजो प्रश्ण नम्बर बी जानी अंदर आपणने आपेलू छे सुचे जो उंग प्रश्ण वाजू छो के निल्मला लिखीत परी छे दिसे में से मुहावरे ढूंडिये और उनका अर्थ देकर वाक्यों में प्रयोग कीजिये अवे आपणे जे आप फेरेकर आप आपेलो छे आपनने उब बतावामा आव्यू छे कि आज ए फ्खक्रों आपेलो छे ए फ्खक्रानी अंदर थी रूडी प्रयोगों आपको रूडी प्रयोगों लखो अने एनो वाक्यों मा प्रयोग पेला रूडी प्रयोग नो अर्थ आपनो अने पछी एमके एनो वाक्यों मा प्रयोग करो अवे उम्हें पेरेग्राफ वाचो चू द्यान्ति साबर जो, अवोक विद्यार थियो नू के उएउँ छे के हिंदी मा तीचर थोड़ू स्पीड मा बोले छे, वराबर अवे आजे में स्पीड बिलकुल ओछी करी गी थी छे, जो द्यान्ति साबर जो आ पेरेग्राफ पच जो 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 वाक्षब्ड नी नीचे लिटी दोरवानी कऊ, एनी नीचे तमारे लिटी दोरी देवानी, तमारे तमारे हिंदी नीच अपडी मा, एनी नीचे तमारे लिटी करी देवानी, ए आपडो रुडिप्र मुहावरू, मुहावरानो मतलब रुडिप्रू, ब जब व परिक्षा देने गया तो उनका इद का चाद मित्र महेश का नंबर भी उसके नजदिक ही था इद का चाद नी निचे लिटी करो महेश आस्तिन का शाप निकला आस्तिन का साप नी निचे लिटी करो और व अध्यापक की नजर चुरा के निचे लिटी करो रमेश की कापी में से नकल कर रहा था उस वक्त अध्यापक ने देखा और वे आग बबुला हो गए आग बबुला नी निचे लिटी करो जुओ दियांति साब बल जो पेला पेली लिटी नी अंदर आखो का तारा नी निचे लिटी करवानी कमर कसके नी निचे लिटी करवानी इद का चाद नी निचे लिटी करवानी आस्तिन का साप नी निचे लिटी करवानी नजर चुरा के शब्दा नी निचे वाक्यमा लिटी करवानी और आग बबुला ये निचे लिटी करवानी बराबन हवे उँ आगर करूछू, कि आपने सु किदूचे जो हवे उँ प्रश्णवाचू, नीमन लिखित परिशेद में से मुहावरे ढूंड कर, ढूंडिये और उनके अर्थ देकर वाक्यों में प्रयोग कीजिये, आपडे पेरेगराफ वाच्यों, एनी अंदर थी आप जे मुहावरे अर्थ देकर वाक्यों में प्रयोग करवानों छे, ए आपने करीशू, वेरा में चे, तो एनी पेलो, आखो का तारा, बहुत प्यारा, तो आपडे एनी शब्दा लखवानों, कि बेटी अपने पापा की आखो का तारा होती, हे, द्यान्थी सांबर जो, जेनी पासे नवनित नथी, जेनी पासे बीजी कोई वस्तू नथी, जे मारो वीडियो जो इने लेशन करे छे, ए बाला को द्यान्थी सांबर जो, आखो का तारा, बहुत प्यारा, वाक्या बन्षे बेटी अपने पापा की आखो का तारा होती, हे दिकराओ ये पन लखवान वे उजके बेटी अपने पापो का तारा बेटा लखवान छोकराओ बेटा अपने पापा के आखो का तारा होता हे एव लक्षे अन्ने दिकर ये लक्षे बेटी अपने आखो का तारा होती कमर कसना अच्छी तरह तैयार होना मैंने भी प्रतियों गीता में जितने के लिए कमर कसली है मैंने भी प्रतियों गीता में जितने के लिए कमर कसली है बनावन हवे आगर इद का चांद होना बहुत दिन बाद मिलना आज कल तुम इद का चांद हो गए हो दिखाई नहीं देते तमे ने उँ तमे पाचमा माती छठा माया अने उँ आपने उँ तमारी वर्क शिक्षक छता पन आपने इदना चांद जेऊ छे आपने बहुत दिवस्तिया छो मेना थे आपन आपने एका भी जाने मल्या न थी बेराबर हवे आगर आस्तिन का साप आस्तिन का साप न मतलब थाई कप्टी मित्र मैंने मनोज पर पूरा विश्वास किया लेकिन व आस्तिन का साप निकला नजर चुराना किसी का ध्यान न जाए इस तरह काम करना नजर चुराना किसी का ध्यान न जाए इस तरह काम करना पोलिस अधिकारी अधिक जोसु कि दुछे नजर चुराना किसी का ध्यान न जाए इस तरह काम करना तो इसमें वाक्य का होगा अपरादी पुलिस की नजर चुरा कर भाग गया आग बबुला होना बहुत क्रोधित होना एनु वाक्य नोकर से गुल दस्ता तूट जाने पर मालकिन आग बबुला हो गय नोकर से गुल दस्ता तूट जाने पर मालकिन आग बबुला हो गय हवे आगर नो प्रश्न प्रश्न नमबर त्रोन रेखांकित सब्दों के लिंग बदल कर वाक्य फिर से लिखिये अया जेशू केदु छे के जेने नीचे लिट्टी करेलो सब्द छे ए सब्द लखी ने नीचे नव वाक्य बनाए तमारे प्रश्न लखो एटले प्रश्न आ वाक्य लखवानू आ वाक्य लख्या पसी नीचे सब्द मा नीचे नो सब्द छे छे दखला तरी के मेरे दादाजी यात्रा पर गए तो पहला एक लखोवानू पछी यात्रा पर गई है एक लखोवानू एक लिटी मा अंदरलाइन वारो सब्द वाक्य लखवानू एनी नीचे नी लिटी नी अंदर एनो जवाब लखवानू बराबचे एवी रिते तमारे लखवानू अने बन्ने नीचे अंदरलाइन करवानू दादाजी नीचे पन अंदरलाइन करवानी अने दादी जी नीचे पूर अंडरलाइन करवाने, बराबर ध्यान्थी अवेश सांबर जो, प्रश्ण त्रीजानों पेलो, मेरे दादा जी यात्रा पर गई है, तो एनो जवाब छे, मेरी दादी जी यात्रा पर गई है, एक आदमी ने मुझसे कहा, एनो जवाब, एक आरत ने मुझसे कहा, एक आरत ने मुझसे कहा, त्रोन, लेखक कहानी लिख रहा है, लेखक कहानी लिख रहा है, लेखी का कहानी लिख रही है, लेखी का कहानी लिख रही है, आगर, चोथू, मेरी मालकिन का स्वबाव बहुत अच्छा है मेरे मालिक का स्वबाव बहुत अच्छा है 5. बारिश को देखकर मोर नाचने लगा तो सु लखिशु बारिश को देखकर मोर नाचने लगी आगर जंगल में सेर दहाड रहा है जंगल में सेर दहाड रहा है एनो जवाबावशे जंगल में सेर नी दहाड रही है जंगल में सेर नी दहाड रही है तो एनो जवाबावशे शेठानी दुकान में बेठी है अची आठ मो अध्यापक पड रहे है अध्यापक पड रहे है तो एनो जवाबावशे अध्यापिका पड रही है अध्यापिका पड रही है नव मो पंदित रामायन सुनाने लगे पंदित रामायन सुनाने लगे तेनो जवाबावसे पंदित आई रामायन सुनाने लगे पंदित आईन रामायन सुनाने लगे दस मो लड़का दुकान के पास खड़ा है लड़का दुकान के पास खड़ा है, तो एनों जवाबाव से लड़की दुकान के पास खड़ी है, लड़की दुकान के पास खड़ी है, पचिया आगर प्रश्ना नंबर चार, उदाहरण के अनुशार सब्द का चार चार वाक्यों में प्रयोग कीजिए, अईया आपड़े गर्णू उदाहरण, आपे लुचे एनों बोलती न थी, केंके एनों बोलवा जा, इस तो मीजा चार चार आईया चार पंचा विस्तो थसे एने पाचा च्वाविस थसे, यह थोड़ी वार लाक्षे, अपड़े उदाहरण तो तमने देखा एच्छे के मेरा घर सुरत में है, मुझे अपना घर बहुत पसंद है, मेरे घर में तीन क कमरे है, में अपना घर साफ रकता हूँ, यह आपनने आपेलू छे, बराबर, अवे ए घर नी जग्या आपने बीजे अहिंगाडी, आपनने एक शब्दा आपेलो छे, बाग, नदी, दोस्त, पसंद ने कहानी, आज ए शब्दा आपेला छे, ए शब्दा उपर थी आपने वाक्या बनावाना छे, बराबर, एटो ए प्रस्णा छे, ए आपडे फरी ना विडियो मा करी शुख,